आठ नवंबर 2016 टीवी स्क्रीन पर देश के प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने एक एलान किया था खबर थी कि देश में 500 और 1000 रुपए के पुराने नोट अब लीगल टेंडर नहीं रहेंगे डी मॉनिटाइजेशन यानी नोट बंदी ने पुरे देश को हैरान कर दिया था RBI ने पुराने नोटों को बदलने के लिए कुछ दिनों का समय भी दिया था अब अगर नोट बंदी के 7 साल बाद कोई आपसे पुराने नोटों के बदले व्यपार करे तो लाजमी है आप सोचेंगे ये कैसी दोका धड़ी है भला हलाकि ऐसा सच में हुआ है ख़वर उत्तरप्रदेश के बरेली से है जहां भक्तों ने भगवान को ही चुना लगा दिया दर असल श्यामत गंज के श्री साई श्याम मंदिर में कुछ भक्तों ने मंदिर की दान पेटी में 500 के पुराने नोट डाल दिये नोट बंदी के 7 साल बाद भी भक्त पुराने नोट भगवान को चड़ा रहे हैं अगर आपके पास दान करने के लिए रुपए नहीं है तो दान ना करें लेकिन इस तरह से मानफता और लोगों की श्रद्धा को ठेस ना पहुँचाएं ऐसे लोग इंसानों को तो धोका दे सकते हैं लेकिन भगवान को नहीं ये शब्द है मंदिर के पुजारी पंडित सुशील कुमार पाठक के उन्होंने और क्या क्या कहा आए सुनते हैं मंदिर के पुजारी सुशील कुमार पाठक कहते हैं कि ऐसा काम करके लोग पूर्ण्य की जगा सुएम को पाप के भागीदार बना रही है पंडित जी ने बताया कि 2018 में ऐसे पांच नोट मिले थे और हाल ही में 500 रुपय का एक पुराना नोट फिर से दानपात्र से निकाला गया है ऐसी हरकत करने वाले मनुष्य सुएम को धोका दे रही हैं ऐसे नोट जो चलंज से बाहर है जिने दोहजार सोले में बंद कर दिया गया ऐसे पांच नोट अक्तूबर 2018 में निकले और एक नोट अभी इसी हफते यानि स्तरी बार को जब हमने दानपात को ला तो उसमें 500 का वो नोट जो चलंज से बाहर है अक्तूबर 2016 में हो गए से वो नोट निकले हैं ऐसे नोट डालना यानि इश्वर को धोका देना इश्वर को धोका कौन दे सकता है यानि शोहिम को धोका दे रहे हैं ऐसे नोट डालकर जो अगर आपके पास हैं आप सवाल के रखिए कुछ भी कर सकते हो पर उतो दानपात में डालना ना डालना दोनो लोकलेटीन ने मंदर के पुजारी से सवाल किया कि दानपात्र से निकाले गए पनोटों का अब वो क्या करेंगे इस पर उन्होंने कहा कि सरकार के बैन करने के बाद भी लोग पुराने नोटों को आज भी भगवान के दानपात्र में डाल रहे हैं इन नोटों को वो अपने पास संभाल कर रखेंगे और आने वाली पीडी को दिखाएंगे कि इस तरह के नोट भी प्रचलन में चला करते थे शियामत गंज के श्री साई श्याम मंदर के पुजारी पंड़त सुशील कुमार पाठक 500 की पुराने नोटों को संभाल कर और सुरक्षित रखेंगे क्योंकि इन नोटों को भगवान की चरणों में अर्पित किया गया है बरेली से लोकले टीम के लिए विकल्प कुदेशिया की रिपोर्ट